नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आप सबको मैं स्वागत कर रहा हूँ। मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता और आज का चर्चा का विषय है भारतवर्ष का राजनीति में जो पिछड़े जाति है क्यों महत्वपूर्ण है और कैसे भारतवर्ष का राजनीति के ऊपर इनका जो प्रभाव है कैसे बदल रहे हैं। और इस विषय के ऊपर आज मेरा साथ न्यूज़ क्लिक का स्टूडियो में है जाने माने राजनीति राजनीति समझते हैं, राजनीतिक विश्लेषक राहुल वर्मा जी, डॉक्टर राहुल वर्मा। हमारे डॉक्टर साहब दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ा, फिर किरोड़ीमल कॉलेज, फिर उसके बाद दिल्ली विश्वविद्यालय, फिर मुंबई में TISS Tata institute of social sciences और फिर अमेरिका में कैलिफोर्निया विश्व विश्वविद्यालय में बर्कली से उन्होंने उनका अपना पीएचडी उन्होंने किया। इससे पहले उन्होंने सीएसडीएस यानी कि centre for the study of developing societies के था। आजकल वो फेलो है सीपीआर सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च। धन्यवाद, धन्यवाद राहुल जी। आपका जो 28 अगस्त हिंदुस्तान टाइम्स में जो लेख लिखा, अगर आप सरल भाषा में हमारे दर्शक के लिए आप समझा देंगे, आप कह रहे हैं कि जो पिछड़ी जाति है और जो जो हम कहें कि ओबीसी अन्य पिछड़े वर्ग, ये भारतवर्ष के राजनीति के ऊपर एक तरह से उनका जोर देकर कह रहे बहुत कुछ, और एक तरह से भारतवर्ष का राजनीति बदल रहा है और इस तरह से बदल रहे हैं कि शायद ये दोबारा इसका परिवर्तन नहीं हो पाएगा। यानी कि हम लोग एक निर्णायक जगह में हम पहुँच गए हैं। ये आप क्यों लिखा है, आप पहले बताइए।
तो कभी भी कोई घटना होती है, वो छोटी हो बड़ी हो घटना, हमेशा हम लोग तुरंत सोचने लगते हैं कि इस, इसका फायदा या नुकसान क्या होगा और इसका फायदा या नुकसान किसको पहुंचेगा। और खासकर राजनीति में हम हमेशा ये सोचते हैं कि कोई पार्टी, कोई नेता कोई बात अगर कहता है तो उससे उसका कुछ फायदा हो रहा होगा और किसी का कुछ नुकसान हो रहा होगा। और ढेर सारे लेख लिखे गए कि किसका फायदा या किसका नुकसान हो रहा है। मुझे लगा कि अगर आप गहराई से सारी चीजों के बारे में सोचें तो हमें अभी नहीं पता है कि किसको फायदा होगा किसको नुकसान होगा, पर इससे ज्यादा बड़ी बात यह है कि ढेर सारे चीजें हो रही हैं और वो आपस में एक दूसरे से ताल्लुक नहीं रखती हैं, पर वो सब पिछड़ी जाति या जातिगत राजनीति से जुड़ी हुई हैं। और जब इनका एक साथ आएँगी, अप, एक साथ जब ये एक, अपने समापन की तरफ पहुंचेंगी तो ये भारतीय राजनीति की दिशा बदल देंगी।
आपको रोक रहा हूं मैं।
क्यों दिशा बदल जाएगा और बदल जाने का एक संभावना है? और आप कहा कि पूरा भारतवर्ष का राजनीति का चरित्र बदलने का एक बड़ा संभावना है, क्यों?
तो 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 मैं इसके पीछे मैंने कहा कि देखिए जैसे अभी सारा कुछ जो अखबारों में या टीवी स्टूडियो में जो चर्चा हो रही है जातिगत जनगणना के ऊपर हाँ हाँ कि 2021 जो कि होना था पर अब 2022 में शायद शुरू हो उसमें क्या जातिगत जातियों को गिना जाए या नहीं, ये बहुत पुरानी मांग रही है।
जन caste census जो आप
पहले सेंसस जो होता था 1931 तक के सेंसस में जातियों को गिना गया, फिर ये जो प्रक्रिया थी वो नहीं की गई आजादी के बाद से लगभग 50 सालों तक। 1951 से अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति गिनी जाती है, धर्म के आधार पे लोगों को गिना जाता है, पर उसके अलावा और कोई जातियाँ नहीं गिनी जाती हैं।
मैं रोक रहा हूँ एक बार और।
जी।
इतिहास को आप जरा और विस्तार से बताइए। आप शुरू कीजिए मंडल आयोग से शुरू कीजिए नवासी से, और आगे जाइए एकदम जब भारतीय जनता पार्टी जो आपका सत्यपाल सिंह बाघेल जी जो अभी हमारा केंद्रीय मंत्री है, जो आ, कानून और न्याय मंत्री है, और वहाँ से जो रोहिणी जस्टिस जी रोहिणी का जो आयोग है, जो 11 बार उनका जो क्या कहते हैं अवधि का विस्तार हुए है, ये जरा इतिहास जरा आप संक्षिप्त में पहले समझा दीजिए।
हाँ, तो मैं आपको उल्टा आजादी के पास से ले चलता हूँ।
और
हाँ, देखिए, जब भारत का संविधान बनता है उस संविधान में आ, ये तय हो जाता है कि अनुसूचित जातियों और जनजातियों को आरक्षण की सुविधा दी जाएगी तीन क्षेत्रों में और शेड्यूल्ड ट्राइब्स तीन क्षेत्रों में।
शेड्यूल्ड कास्ट, शेड्यूल्ड ट्राइब्स जी,
राजनीति में उनके लिए सीटें रिजर्व की गई, आ, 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 सरकारी नौकरियों में, उच्च शिक्षा संस्थानों में।
सरकारी नौकरी और शिक्षा संघ।
आ, पिछड़ी जातियों के लिए प्रधानमंत्री नेहरू ने उस समय एक कमीशन बनाया था जिसका नाम था काका कालेलकर कमीशन। काका काल के कालेलकर कमीशन ने कुछ अपने सुझाव दिए कि पिछड़ी जातियों के लिए क्या किया जाना चाहिए। उन्होंने अपनी रिपोर्ट जो है 1955 में सबमिट करी थी।
मेरे मेरा जन्म हुई थी
हाँ हाँ 1955 से हाँ लगभग 20 साल कुछ नहीं होता है।
छियासठ साल पहले।
थोड़ी सी एक्टिविटी शुरू होती है जब 1977 में जनता पार्टी की सरकार आती है और उस समय बीपी मंडल के नेतृत्व में का संगठन एक कमेटी का गठन होता है जिसको पिछड़ी जातियों के बारे में अपने सुझाव देने थे कि इनको कैसे
नेतृत्व नेतृत्व एक आयोग
सम्मिलित किया जाए, इनको कैसे सुविधाएँ दी जाए जिससे कि ये भी
और उसके 12 साल के बाद विश्वनाथ प्रताप सिंह जब भारत का प्रधानमंत्री बना, वो उनका जितने सारे मंडल आयोग
बाद हाँ। हाँ, पर उन्होंने भी नहीं, जितने नहीं, उन्होंने भी Mandal commission में से सिर्फ एक चीज आ, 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 उठाया जो कि था कि सरकारी नौकरियों में, शिक्षा में नहीं, राजनीति में नहीं, सिर्फ एक रिकमेंडेशन को पकड़ा कि सरकारी नौकरियों में आरक्षण दिया जाए।
आरक्षण।
अच्छा, उसके पीछे और भी चीजें चल रही थी बिहार और यूपी की राजनीति में, क्योंकि पिछड़ी जातियों का थोड़ा सा बोलबाला बढ़ रहा था, कर्पूरी ठाकुर की सरकार बनी थी और 1990 में ओबीसी या पिछड़ी जातियाँ थोड़ी मजबूत भी हो जाती हैं, उसके आ, उन, उन जातियों की अपनी पार्टियाँ हो जाती हैं, चाहे आप समाजवादी पार्टी देखें या जनता दल देखें या फिर आप साउथ में अगर जाएँ तो तेलुगु देशम पार्टी हो या इस तरह की, तो उनका राजनीतिक उभार शुरू हो जाता है 1990 से लेकर। ज्यादातर पिछड़ी जातियाँ इन क्षेत्रीय पार्टियों को अपना वोट दे रही थी। 2014 में जब प्रधानमंत्री मोदी का
नरेंद्र मोदी 2015 में पहला बार एक पूरा राष्ट्रीय स्तर में एक ओबीसी मोर्चा का गठन किया गया और ये अपने जो सत्यपाल सिंह बघेल जी का नेतृत्व में।
हाँ। ये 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 जी मतलब आप ये देखिए कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर एससी मोर्चा या एसटी मोर्चा बहुत पहले से था, पर हाँ ओबीसी मोर्चा का भी गठन प्रदेश स्तर पे पहले हो चुका था, यूपी में था, बिहार में था, पर नेशनल लेवल पे ओबीसी मोर्चा 2015 में बनता है।
हर राजनीतिक दल में भी।
दूसरी चीज भारतीय जनता पार्टी ये देखती है, ये उसे समझ में आता है जब 2014 की जीत होती है कि उसकी जीत सिर्फ उच्च जातियों की वजह से नहीं हुई है, क्योंकि उसे बहुत ढेर सारी पिछड़ी जातियों ने वोट दिया है और दलितों ने वोट दिया है और प्रधानमंत्री
और आपने जैसे आपका लेख में आपने लिखा कि C S D S centre for study of developing societies उसके जो आंकड़ा है उसमें आ, आपका लगभग 2009 साल में 20 फ़ीसदी ओबीसी वोट भारतीय जनता पार्टी को मिला था और राजनीतिक और और जो राष्ट्र जो जो राजनीतिक दल उनको लगभग बयालीस फ़ीसदी मिला। और ये 2019 का जब लोकसभा चुनाव हुआ ये बढ़ के चौवालीस और पूरा आ, जो, जो क्षेत्रीय पार्टी को कम हो गया सत्ताईस फ़ीसदी।
क्षेत्रीय पार्टी जी जी जी।
इसका माने मतलब जरा समझा दीजिए हमें।
इसका मतलब है कि पिछले दस सालों में भारतीय जनता पार्टी को पिछड़ी जाति के मतदाताओं ने उनका वोट लगातार बढ़ता जा रहा है, जबकि पिछड़ी जातियों का वोट इन क्षेत्रीय पार्टियों के लिए कम होता जा रहा है। और इसी चीज को रिस्पॉन्ड करने के लिए एक तरह से कि जब आपको जिस जो वर्ग आपको वोट करते हैं, आप उनके लिए कुछ कर आ, कुछ करना भी चाहते हैं। तो सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी क्या करती है, एक तो ओबीसी मोर्चा बनाती है, दूसरा जस्टिस जी रोहिणी के नेतृत्व में कमीशन का गठन करती है। और एक पुरानी मांग रही है कि जो आरक्षण जो पिछड़ी जातियों का
जो इससे पहले जब राजनाथ सिंह उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री थे 2001 में हुक्म सिंह समिति का गठन हुई थी।
जी, और ये ये मतलब हुकुम सिंह कमेटी, ये सब इन सब के पीछे बहुत पुरानी हिस्ट्री है। कर्पूरी ठाकुर के जमाने से बिहार में ये बातचीत चल रही थी कि ओबीसी ये पिछड़ी जातियों के लिए जो सत्ताईस परसेंट का रिजर्वेशन है आ, या आरक्षण है, उसका सबसे उसका फायदा जो है ये जो बड़ी जातियां या थोड़ी डोमिनेंट जातियां हैं पिछड़ी जातियों के बीच में, चाहे वो यादव हो या कुर्मी हो या आप जाटों को सम्मिलित करके लिया गया, इनको ज्यादा फायदा हो रहा है। इनफैक्ट जो जस्टिस जो अभी कमीशन 11 बार इसको एक्सटेंशन मिल चुका है अपनी रिपोर्ट सबमिट करने के लिए जी, और पर ये कुछ प्रिलिमिनरी फाइंडिंग्स जो अखबारों में है या इस तरह से कि जब कालेलकर जी ने आ, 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 इन जातियों का आ, मतलब आ, नाम आ, अपनी उसमें लिस्ट में डाला था, कुछ लगभग 2500 जातियां हैं जो ओबीसी कहलाती हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस।
रोहिणी कमीशन जी।
और जस्टिस
दो हजार पांच सौ पच्चीस सौ हाँ हाँ ढाई हजार ढाई हजार।
हाँ ढाई ढाई हजार ढाई हजार हाँ और जस्टिस रोहिणी कमीशन के हिसाब से लगभग हजार जातियां ऐसी हैं जिनको इन सत्ताईस पर
और आप हाँ ये कोटा सत्ताईस परसेंट कोटा में है ही नहीं ना।
हाँ इनको कभी इनको फायदा ही नहीं मिला है। तो आप मान लीजिए आईआईटी जाइए या फिर आप यूपीएससी में जाइए, तो ऐसा लगता है कि कुछ आ, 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 जातियों को ओबीसी के अंदर ही ज्यादातर फायदा मिलता है, और ये एससी में भी होता है।
एक मिनट एक मिनट आप इसके बाद कहिए कि रोहिणी कमीशन ने कहा ये जो ओबीसी जो जो एक वर्ग है जो जो एक तरह से अन्य पिछड़े वर्ग है इसको भी आपको अलग अलग वर्ग में अलग अलग सेक्शंस में भाग करना बहुत ही बांटना बहुत जरूरी हो गया।
हाँ और हाँ और इसका पॉलिटिकल प्रोसेस आप हमेशा कहीं ना कहीं किसी ना किसी स्टेट में होता रहता है। जैसे आप को ध्यान होगा बिहार में काफी समय से ये चल रहा है, जहां पे आप पिछड़ा और अति पिछड़ा, बिहार में नीतीश कुमार जी ने दलितों के बीच में भी हाँ
ठीक? उत्तर प्रदेश में अच्छा मैं मैं आ रहा हूँ। और ये ये भी सवाल आपको ये भी आपको बताना पड़ेगा कि आज जो एक तरह से एक दूसरे के साथ राजनीतिक मित्र नहीं है इन लोग हाँ। मगर एक साथ हो गया और इन्होंने हमारे प्रधानमंत्री पर जाके मांग किया एक साथ कि क्यों ये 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 जनगणना ये caste census का जरूरी है। बट इससे पहले मैं एक कदम पीछे आपको जानता ये जो हमारे संविधान का जो संशोधन हुई है 2018 में 2019 में और हाँ और हाँ 102, 100, 103 और 104 2020 में इसका महत्व और और, और एक सौ पांच बार हाँ तो एक एक तरह से ये महत्वपूर्ण क्यों है?
2020 अब क्योंकि पहली बार 100 जो संविधान का 102वां संशोधन है अभी तक आपके पास बैकवर्ड caste commission था, पर वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल एंटिटी नहीं था। इसे एक संवैधानिक दर्जा दे दिया गया उसी तरह से जैसे कि नेशनल कमीशन है एससीज और एसटीज के लिए, ठीक है। पर जैसा कि हमारी ब्यूरोक्रेसी में होता है, किसी ने, मुझे लगता है मेरे पास इसका कोई आधार नहीं है कहने का, कि S C S T commission का जो पूरा ढांचा था या जो उसका जो कागजात थे, उसमें उन्होंने किसी ने सर्च करा एससी और उसको रिप्लेस करा ओबीसी से, ठीक है। तो उसमें कई चीजें चेंज हो गई क्योंकि आप, हम, मुझे लगता है कि कुछ ऐसी प्रॉब्लम हुई और ये हमारे एक सीपीआर में फेलो हैं डी श्याम बाबू, उनका यही मानना है, क्योंकि इसी वजह से ये जो हमें 105वां संशोधन लाना पड़ा, वो जो 102 में गलती थी उसे सुधारने के लिए 105वां लाना पड़ा।
कट एंड पेस्ट। अच्छा ठीक है, तो उससे पहले एक कदम पीछे चले जाइए। 2019 में जो 10 फीसदी जो आपका आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग है, E E W S economically weaker sections, इनको वो 10 फीसदी आपने आरक्षण दे।
जी जी। अब इसके देखिए कई मायने हैं। 1990 या 2000 तक भारतीय जनता पार्टी खुले रूप से अगर नहीं पर दबे रूप से आरक्षण का विरोध किया करती थी। उसे लगता था कि अगर हम हिंदू समाज को जातियों के आधार पे गिनेंगे तो हिंदू समाज टूटेगा, ये उनकी अपनी समझ है। आप आप ये कहा जाता है कि उन्नीस सौ नवासी में जब Mandal commission का रिकमेंडेशन लागू किया गया था तो भारतीय जनता पार्टी ने परोक्ष रूप से जो आरक्षण का विरोध कर रहे थे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को ज्यादातर उच्च वर्ग से वोट मिलता है, उसका विरोध भी किया था। और पिछले 10-15 सालों में भारतीय जनता पार्टी भी बदल रही है। अब वो उस तरह की उच्च वर्ग की ही पार्टी नहीं रह गई है, उसका पार्टी का भी अपना एक परिवर्तन हो रहा है जिसमें उसे निचले तबकों से ज्यादा वोट मिल रहा है। आज प्रधानमंत्री पिछड़े वर्ग से आते हैं, तो इस वजह से अब
मतलब भारतीय जनता पार्टी का जो राजनीतिक जो आधार है इसमें काफी परिवर्तन आए हैं।
वो बदल परिवर्तन जी। तो अब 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 उनको ये समझ में आ गया कि हमें कुछ तो करना है पिछड़ी जातियों के लिए जिससे कि वो हमें लगातार वोट करते रहें। पर 2018 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को 3-4 राज्यों में, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान में हर जगह हार का सामना करना पड़ा। और शायद ये मतलब कहीं सुनी बातें हैं कि आ, पार्टी के अपने समीक्षा विश्लेषण में ये समझ में आया कि शायद जो उच्च जातियां थी उनको पार्टी से कुछ नाराजगी थी। नाराजगी किस बात से थी कि ये हमारी पार्टी की सरकार है और हमारे लिए कुछ खास नहीं हुआ। आ, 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 अब फिर आपने कुछ एससी एक्ट एक्ट में भी सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवेंशन किया था, तो इन सब की नाराजगी थी।
और सुप्रीम कोर्ट ने और भी इंटरवेंशन वो क्रीमी लेयर के बारे में, ये भी जरा समझा दीजिए।
हाँ हाँ, तो इन सब की इन सब की इन सब की नाराजगी चल रही थी। उसी के बैकड्रॉप में 2019 में जब यहां चुनाव हार गए, उसी के ये डिमांड भी पहले से थी कि पिछड़े जो आर्थिक रूप से कमजोर लोग हैं उनको दस प्रतिशत या कुछ प्रतिशत आरक्षण का देना चाहिए। ये जो हार थी उसने पुश किया बीजेपी की टॉप लीडरशिप को कि अब ये करना पड़ेगा
और और ये भी आप जो संविधान को आपको संशोधन किया कि जो हमारे अनुसूचित जाति है और अनुसूचित जो जनजातियाँ हैं, इनके ऊपर जो आरक्षण है दस साल और रहेगा।
और बढ़ जाएगा। ये ये एक रूटीन प्रक्रिया है, इसलिए मैं 104 पे बहुत ज्यादा नहीं, क्योंकि हर 10 साल तो पहली बार जब 1950 में आरक्षण दिया गया था तब 10 सालों के लिए दिया गया था। तो आप अगर पार्लियामेंट की डिबेट्स उठा के देखेंगे तो हर दसवें साल सोशल जस्टिस मिनिस्टर पार्लियामेंट में खड़े होते हैं और वो कहते हैं कि जिन कारणों हाँ हाँ जिन ये बहुत हाँ कोई विरोध नहीं होता, सर्वसम्मति से यह पारित होता है कि जिन कारणों की वजह से आरक्षण दिया गया था वो कारण आज भी मौजूद है, इसीलिए सरकार चाहती है कि इसे 10 साल तक बढ़ाया जाए।
और कोई विरोध नहीं करता।
तो ये अब
अच्छा तो हमारा वक्त कम है, इसीलिए मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ये जो सेंसस के, caste census के बात हो रही, जो जो जनगणना के बात है, ये आज क्यों इतना महत्वपूर्ण हो गया? और आप देख रहे हैं, आप जैसे इससे पहले कहा, नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव एक साथ मिलके प्रधानमंत्री के पास गए और दोनों कह रहे हैं कि आप करिए, जल्दी कीजिए, मगर इसमें भी एक एक विवाद है।
जी। हम्म।
कोई कह रहे होना नहीं चाहिए, कोई कोई कहता है ये एक तरह से जाति भाव बढ़ जाएगा,
जी।
और इस पे कुछ वाम दल के, वाम दक्षिणपंथी लोग भी है, वामपंथी लोग भी है। तो ये जरा समझा दीजिए हमें।
कि इस इससे नुकसान क्या है या फायदे क्या है?
हाँ, ये caste census और, और क्यों ये आज एक तरह से इतना एक विवादित विषय हो गया है भारतवर्ष की राजनीति में।
तो ये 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 बहुत ही तो देखिए, अब ये अपने अपने आप में ये विवादित मुद्दा होना था और इसके लिए आ, आ, बहुत पुरानी मांग चल रही है। पहले बात हुई थी 2001 में होगा, फिर पार्लियामेंट के अंदर यूपीए सरकार ने कहा था कि 2011 में होगा, आ, सेंसस के साथ नहीं करा तो अलग से सोशियो इकोनॉमिक caste census करा, उसका डेटा अभी तक नहीं रिलीज और
अभी तक नहीं आया। वो सेंसस, वो जनगणना खत्म हो गया, मगर वो सोशियो इकोनॉमिक, सामाजिक और और क्या कहते हैं जाति के ऊपर जो आपका जनगणना किया,
हाँ। हाँ। और, और कुछ कुछ आंकड़े कहते हैं कि लगभग 5000 करोड़ रुपए खर्च किए गए थे इस इस सोशियो इकोनॉमिक caste census करने के लिए और अभी तक वो डेटा रिलीज नहीं किया गया।
क्यों नहीं कर रहे?
आ, कई कारण हो सकते हैं अब, क्योंकि ये सब आ, आ, मतलब लोगों की आ, एक तो एक तो मेरे ख्याल से आ, जो फैक्ट की तरह है कि कुछ जाति की कैटेगरी में, क्योंकि ओपन एंडेड सवाल पूछा गया था कि आपकी जाति क्या है, 46 लाख जातियाँ रजिस्टर होकर आई हैं।
आपको क्या लग रहा है? अनुमान कीजिए आप।
मुझे लगता है ये लार्जली एक तो मतलब स्पेलिंग मिस्टेक की वजह से हुआ होगा, एक बार अगर स्पेलिंग मिस्टेक करेक्शन कर लेंगे तो अपने आप ही आधा हो जाएगा। पर ऐसा संभव है कि आपके पास गिन के कुछ मतलब एक डेढ़ दो लाख जातियाँ आएँगी। अब अगर आपके पास दो लाख जातियाँ आ जाएँगी, आप कैटेगराइज कैसे करेंगे? तो जो लोग आज ये कह रहे हैं कि जा, जातिगत जनगणना करो, जो उसके समर्थन में बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम क्या कर सकते हैं कि हर राज्य सरकार के पास आप एक अपनी लिस्ट है, ओबीसी कास्ट कौन सी है, एससी कास्ट कौन सी है, और हम जो जातिगत जनगणना करने जाएँगे, जो जनगणना करने लोग जाते हैं, उनको वो लिस्ट दे सकते हैं। तो आप वो जो छियालीस लाख या एक लाख या डेढ़ लाख की समस्या है उससे बच जाएँगे। पर हमें तब भी सोचना होगा, क्योंकि ये कौन लिस्ट में होता है कौन नहीं होता है, ये एक राजनीतिक प्रक्रिया है।
नो, राजनीतिक भी है, अर्थनैतिक भी है, क्योंकि सरकार का अलग अलग जो कार्यक्रम है वो तो आप जाति के आधार पे आप दे रहे हैं, लोगों को भुगतान दे रहे हैं, किसी को आप कुछ अलग अलग कार्यक्रम हैं आपके।
हाँ। हम्म। जी बिल्कुल, और इसीलिए इसी इसीलिए हाँ, क्योंकि बिल्कुल। बिल्कुल, क्योंकि ढेर सारे राज सरकारी प्रोग्राम जाति को अपना एक आधार मानते हैं कि किसको मिलना चाहिए किसको नहीं मिलना चाहिए। आप बिना जिसको कहते हैं ना कि एविडेंस नहीं है और उसके ऊपर आप पॉलिसी चला रहे हैं, तो हमें शायद इस वजह से जातिगत जनगणना चाहिए, क्योंकि आप राजनीति के क्षेत्र में आ, आ, किसको क्या आ, सरकारी बेनिफिट मिलना चाहिए, उसके क्षेत्र में स्कूल कॉलेज में किसको एडमिशन मिलना चाहिए, उन सब जगहों पे आप यूज कर रहे हैं, इसलिए शायद करना तो चाहिए। परंतु आपको ये बहुत ध्यान से सोचना होगा, और यही आप एक, आप इकॉनमिक्स पढ़े हुए हैं, मतलब गुड और बैड पॉलिसी के बीच में एक सबसे बड़ा अंतर ये होता है कि गुड पॉलिसी के आप अनइंटेंडेड या बैड आउटकम्स क्या होते हैं उसको सोचिए। तो जो मैं अपने
मतलब आप जो सोच रहे हैं ये हमारे इसका असर पड़ेगा और कुछ हो जाए।
हाँ। हाँ, तो मैंने जो आ, आ, अपने आर्टिकल में लिखा है कि भाई ये तो हमारा मतलब एक, एक किसी भी डेमोक्रेसी का फर्ज बनता है। 75 साल हम अपनी आजादी को सेलिब्रेट करने जा रहे हैं, हजारों जातियाँ हैं, उनको कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल पाया है, तो इसके लिए तो आपको कुछ ना कुछ आधार बना के ये आंकड़े इकट्ठे करने चाहिए और कुछ करना चाहिए। परंतु आपको ये भी सोचना होगा कि जब ये होगा तो ढेर सारे विरोध होंगे, कुछ कुछ हमले भी।
देखिए राहुल जी, ये आज नहीं, बहुत पुराने विवाद है, इस विषय के ऊपर चर्चा चल रहा है, आज भी चल रहा है। जाति और श्रेणी, कास्ट और क्लास, कौन महत्वपूर्ण है? वामपंथी जो है वो एक चीज कहते हैं, जो अलग अलग लोग हैं आज वो लोगों का अलग अलग सोच है। आपका क्या सोच है?
ये पुरानी हमारे यहाँ लोहिया ने इसके बारे में कहा था कि हमारे यहाँ कास्ट और क्लास, जाति और श्रेणी दोनों ओवरलैप करते हैं। जो उच्च जातियाँ हैं वो उच्च और मध्यम वर्ग में भी आते हैं, और जो निम्न जातियाँ हैं, जो निचले स्तर पे जातियाँ हैं, वो गरीब भी हैं।
ये जो आ, आ, जो पहले मतलब हम तो दुनिया के कई देशों में अलग हो सकता है, हमारे यहाँ ये ओवरलैपिंग कैटेगरीज रही हैं। ये अभी चेंज हो रहा होगा, पर इतना परिवर्तन नहीं हो गया कि आ, अगर आप रैंडमली किसी को पिक करें।
कुछ कुछ गरीब ब्राह्मण आपको मिल जाएगा और कहीं और ऐसा भी बहुत अमीर आपका दलित भी मिल जाएगा।
हम्म।
मगर आपने बिल्कुल ठीक कहा।
हम्म हम्म हम्म। हाँ और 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 दूसरा चीज मतलब हमारे यहाँ जो जाति, जो अंबेडकर ने कहा था ना, मतलब कोई भी इस तरह का अगर जाति हो या क्लास हो, सब एक तरह से हायरार्किकल सिस्टम्स है। पर अंबेडकर ने जाति के बारे में कहा था कि ये ग्रेडेड इनइक्वालिटीज हैं। मतलब आप क्लास में तब भी एक मोबिलिटी है, आप पुअर मतलब नीचे से थोड़ा मेहनत करके आप ऊपर जा सकते हैं, पर आप अपने जीवन काल में जाति की जो बाउंड्री है उसको क्रॉस करना बहुत मुश्किल है। आप जिस जाति में पैदा होते हैं और जिन जिन जातियों के साथ हम बहुत ही डिस्क्रिमिनेटरी व्यवहार है हमारा, वो व्यवहार हटा पाना बहुत मुश्किल है।
एक तरह से आप कहेंगे ये पूरा भारतवर्ष का एक एक अभिनवता है और ऐसे देश में हम नहीं देखते हैं जाति, वो श्रेणी की बात करते हैं। ऐसा नहीं है कास्ट सिस्टम है ही नहीं कहीं, मगर it is unique to India.
हम्म।
मगर और ऐसे देश में हम अच्छा तो मेरा आखिरी जो सवाल है कि अभी फरवरी मार्च में उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, पंजाब में भी होंगे, उत्तराखंड में होंगे।
हाँ, साउथ एशिया के लिए यूनिक है।
आप जो लेख आपने लिखा कि भारतवर्ष का राजनीति के ऊपर आपको लग रहा है एक तरह से एक एक जगह में हम पहुँच गए हैं, इसका जो ये जो जाति ओबीसी caste census बहुत महत्वपूर्ण हो गया।
हम्म।
तो आपका क्या लग रहा है, कौन जीतेगा कौन हारे हारने वाले?
मेरे ख्याल से ये जो सब चीजें हो रही हैं, आने वाले चुनाव में बहुत ही मार्जिनल इफेक्ट होगा। इनकी वजह से कोई कोई भी जीत, मतलब क्योंकि कारण है, देखिए आप देख
नहीं, क्योंकि लोग बोलते हैं उत्तर प्रदेश में एक कारण है क्यों भारतीय जनता पार्टी का जीत हुई, भारी बहुमत से जीत हुई नोटबंदी के बाद, क्योंकि जो ओबीसी थे सब लोग तो अखिलेश यादव जी के साथ नहीं थे, समाजवादी पार्टी के सपा के साथ नहीं गया।
हम्म।
और जो दलित वर्ग है, जो जो अनुसूचित जाति है, वो एक बहुत बड़ा वर्ग जो नॉन जातव है, वो बहुजन समाज पार्टी बसपा या मायावती जी के साथ नहीं गया।
हम्म। हम्म।
और ये एक बहुत महत्वपूर्ण कारण है भारतीय जनता पार्टी के जीत।
हाँ, मतलब क्योंकि अगर आप इस तरह से देखेंगे किसी भी चुनाव को, तो कोई जीतता तभी है जब उस, और इतनी बड़ी जीत तभी मिलती है जब उसे सारे वर्गों का वोट थोड़ा थोड़ा बढ़ता है। आ, तो जब भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में बड़ी जीत से आती है 2017 में तो उस, उसको उच्च जातियों का भी बड़ा वोट मिला था, पिछड़ी जातियों का भी मिला था और दलितों का भी मिला था। तो आप हमेशा पर ये कारण नहीं है कि वो जीते। कारण, अब सवाल ये है कि पिछड़ी जातियों ने या दलितों ने अपनी पार्टियाँ क्यों उसको कम वोट दिया और भाजपा को क्यों दिया? भाजपा ऐसा क्या आ, अपने एजेंडा में, अपने प्लेटफॉर्म से ये क्या ऑफ या क्या ऐसी उम्मीदें वो बढ़ा रही थी लोगों को जो उनके पास आ रहे थे? और 2022 के चुनाव में किन उम्मीदों पे भाजपा खरी उतरी है, किन उम्मीदों पे उसने फेल किया है लोगों को, ये दो कारण बनेंगे कि उनको 2022 में वोट मिलेगा या नहीं मिलेगा।
आपने जैसे कहा कि ये जो ओबीसीज इसका इसको केंद्रित करके भारतवर्ष का राजनीति में क्या असर पड़ेगा या नहीं?
क्योंकि ये सबसे बड़ी ग्रुप है, सबसे बड़ा जनसंख्या है। और अब अगर ये अभी तक ये सिर्फ एक जिसे कहते हैं ना सरकारी कैटेगरी थी, आ, अब ये पॉलिटिकल, हाँ
बिल्कुल आपने आपने कहा एडमिनिस्ट्रेटिव कैटेगरी है एक प्रशासनिक एक एक श्रेणी थे।
हाँ हाँ, अब ये पॉलिटिकल कैटेगरी।
अभी राजनीति के श्रेणी बन गए हैं। धन्यवाद राहुल जी आपने न्यूज़ क्लिक का दर्शक को आपने समझाया।
Thank you, शुक्रिया,
ये बहुत ही जटिल विषय है और इसके जो क्या असर पड़ेगा भारतवर्ष का राजनीति के ऊपर उत्तर प्रदेश का राजनीति के ऊपर चुनाव का पहले समय बताएँगे। एक बार और आपको धन्यवाद देने देना चाहता हूँ और आप सब देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।
आपका भी बहुत शुक्रिया।